जै गुरूजी संगजी गुरूजी टूडे ब्लेसिंग चैनल पर आपका स्वागत है अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को शेर करें और सबस्क्राइब करें और साथ में लगे हैं बैल आइकॉन के बटन को प्रेस करके और पर क्लिक कर दें ताकि डेली अप्लोड होने गुरूजी की ब्लेसिंग संगजी आप तक पहुंच सकें संगजी अगर आप इंडिया या इंडिया से बाहर दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं और गुरूजी किस प्यारे से चैनल पर अपना सचसंग अप्लोड करवाना चाहते हैं पूरी दुनिया की संगत के साथ शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्षिशन बॉक्स । में लिखे हैं हमारे वाट्सअप नंबर या बाइभח हमारे मोबाइग नंबर पर हमें कॉंडिक्ट कर सकते हैं या अपना वहाइस मैसेज की रूंप में रिकॉ defenders कर हमारे WhatsApp नमबर पर हमें भेज सकते हैं ताके हम गुरुजी के प्यारे से चैनल पर आपका सत्संग अपलोड कर सके हैं जै गुरुजी ने energies का सचसंग पहुत अनुठा सचसंग है यह सचसंग दुनिया के दूसरे कोने से बेजाए देखे बड़ी गुरुजी की लीला पूरी दुनिया में इससमें गुरुजी के सच संग चल रहे हैं पूरी ब्लेसिंग चल रहे हैं संगा जी अस्ट्रेलिया में एक बच्चा साड़े चार साल का हो जाता है और उसके मुझे माँ शब्द में निकलता उसके पेरेंट्स की क्या हालत होगी संगा जी और उसकी माँ जब गुरु जी के दरबार पहुंचती है और फिर जो मिरेकल्स उनके जीवन में होते हैं संगा जी वो अन्बिलीवेबल हैं अस्ट्रेलिया में रहे के इतने सुन्दर मिरेकल्स गुरु जी के इतनी गजब की ब्लेसिंग संगा जी आप हिरान हो जाएंगे सत्संग के अंदर सुनके बहुत ब्यूटिफुल सत्संग संगा जी और यह सत्संग हमारे साथ शेयर किया है अस्ट्रेलिया से स्वाती मदान आंटी जी ने हाँ जी जब से इनके बच्चे पर गुरू जी की महर हुई है आंटी जी ने भी अपने यूट्यूब चैनल है आंटी का गुरू जी भजन भी स्वाती मदान बहुत सुंदर शब्द आंटी ने अपने इस पर रिकॉर्ड करके अफलोड करके हैं आप जुरूर सुनियेगा उनको और स सत्संग स्टार्ट करते हैं वापस मैं आपको बोला हूं संग जी सत्संग हमाएं साथ शेयर के अस्ट्रेग लाइचे स्वाति मदान अँटी जी ने चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं जै गुरू जी जै गुरू जी संगजी मेरा नाम स्वाती है मैं उस्ट्रेटिया में रहती हूं, मेरे उपर गुरुजी की बहुत बहुत ब्लसिंग है, बहुत ब्लस किया है, गुरुजी ने मुझे बहुत ब्लस किया है, संग जी बहुत सत्संग है मेरे पास, बहुत सत्संग है, गुरुजी की बहुत ब्लसिंग है, कितने सत्संग करूं, मेरे गुरु की कितनी वड़ियाई करूं उतनी ही कम है बहुत प्यारे हैं हमारे गुरुजी बहुत प्यारे हैं संग जी मैं सबसे बड़ा सत्संग मेरी लाइफ का कि गुरुजी ने मेरे बेटे को ठीक किया है मुझे मेरा बेटा साड़े चार साल का हो गया था और मेरा बड़ा बेटा साड़े चार साल का होके एक शब्द भी नहीं बोलता था कभी उसने मुझे ममा नहीं बोला बिलकुल भी बिलकुल चुप रहता था बहुत बहुत कम बोलता था संगजी सिरफ रिपीट करता था बहुत वो भी बहुत रेयर मैं उसको बोलती थी ममा तो कहता था ममा वो भी सो में से एक बार मुझे नहीं पता था कि क्या हो रहा है क्यों नहीं बोल रहा है मैं डॉक्टर से पूछती थी पहला पहला बच्चा था समझ नहीं आती थी कि क्या होगा कब बोलेगा कुछ नहीं पता था संगर जी जब गुरुजी का सवरूब घर पे आया मैं गुरुजी को सिरफ एक ही प्रे करती थी मेरी बुवा ने एक्छली मुझे गुरुजी से मिलवाया special thanks to my बुवा very very special to special thanks to my बुवा जुननोंने मुझे गुरुजी से मिलवाया जिन्होंने मेरी life बहुत बहुत beautiful बना दी गुजी के आने के बाद life में problems तो आई लेकिन बहुत बहुत जल्दी गुजी solve भी कर देते थे आप मेरी life में आये आपने मेरी जिन्दगी को बहुत बहुत beautiful बना दिया गुजी I love you गुजी special शिक्राना गुरुजी कि आपने अपने बच्चे को ठीक कर दिया गुरुजी बहुत बहुत शिक्राना गुरुजी आपका संगा जी मेरे बेटे को साड़े चार साल का होने के बाद बलकुल नहीं बोलता था जब गुरुजी का सवरूप घर पे आया मैं गुरुजी को यही प्रे करती थी गुरुजी अगर आप हो तो इस बच्चे को ठीक करो इस बच्चे को बुलवाओ गुरुजी मेरा यकीन पूरा कर दो मुझे प्लीज बलेस करो इस बच्चे को बलवाओ प्लीज मुझे बताओ कि क्यों नहीं बोलता संगर जी मुझे गुरु जी ने बहुत ब्लेस किया मेरे बच्चे को बहुत ब्लेस किया धीरे धीरे रोज मैं अपने बच्चे को बोलती थी हम भोग लगाते थे गुरु जी को तो हम बोलते थे मैं अपने बेटे को बोलती थी बोलो ओम नम शिवाय शिवजी सदा सहाय गुरूजी का मंतर जाब बोलने को बोलती थी संगर जी उस ताइम मेरा बच्चा ओम भी नहीं बोल पाता था वो ओ ओ ऐसे बोलता था चलो गुरूजी का शुक्राना फिर हर पल शुक्राना मेरे मालिक का बहुत बहुत शुक्राना मेरे प्यारे गुरूजी का बोलता था ट्राइ करता था गुरूजी मेरे सपने में आये संगर जी मुझे गुरूजी ने दिखाया मेरा बच्चा उस ताइम बहुत आइपड यूज़ तो एनिवेज तो गुरूजी सपने में आये, गुरूजी ख़ड़े हैं, और मैं देख रही हूं, इदर हुद्ध भाज़ा दोन रही उ? अपने बेटे का, तो गुरूजी मुझे बोलते हैं, कि मैंने गुरुजी को बोला गुरुजी आप यहां पर खड़े हो आइपड आपके पासे मैं हर जगा आइपड देख रही हूँ गुरुजी मुझे बोलते हैं भजजा इतों नहीं मिलता आइपड और और उसके बाद मेरी नीन खुल गई एकदम से और मैंने अपनी बुबा को नेक्स दिन फोन किया मैंने बोला बुबा यह क्या है मैंने मुझे गुरुजी सपने में आया है पहली बार और गुरुजी मुझे बोलते हैं कि नहीं मिलदा आइपड भजजा एतों मेरी बुबा बड़े मंदिर में सेवा करती है और मेरी बुगा मुझे बोलती है बेता, बस ये समझा, मुझे तो ये ही समझा आ रहा है कि आइपड चुपा दे संगर जी मैंने वो आइपड लिया, नेक्स तिन, और मैंने गुर जी के पास ही मंदिर में चुपा दिया संगर जी ठ्रस्ट मी, उसके बाद, गुरु जी ने धीरे धीरे जो, मेरे रस्ते खोले जो, मेरे बच्चे पर ब्लेसिंग की, मेरा बेटा, धीरे धीरे मैंने सर्च किया इंटरनेट पे, मुझे किसी डॉक्टर ने हेल्प नहीं की, मुझे डॉक्टर जी यही बोलते थे, ब उसके बाद मुझे यही समझ आया कि मेरे बच्चे को आउटिजम है. संगर जी मैंने बहुत सर्च करने के बाद दॉक्टर से यह पूछा, दॉक्टर क्या आपको लगता है इसको आउटिजम है? फिर भी दॉक्टर मुझे पते क्या बोलते हैं? नहीं, इसको आउटिजम नहीं है, हमने चेक कर लिया है. लेकिन मैं कॉंटिनिसली यही बोल रही थी, कि नहीं, मेरे बच्चे को आउटिजम है. फिर गुरुजी को मैंने बोला, गुरुजी मुझे रस्ते दिखाओ, मैं क्या करूँ? गुरुजी, प्लीज मुझे रस्ते दिखाओ. ट्रस्ट में, मैं पहली बार, ट्रेन में बैठी ऐस्ट्रेलिया में, ट्रेन में एक बोर्ड लगा हुआ है, मेरे हस्बंड बैठे हैं, उनके पीछे बोर्ड लगा हुआ है, उसमें Autism Queensland का नंबर है, जहां पे मैं चेक करवा सकती थी, कि मेरे बच्चे को Autism है या नहीं है. मैंने वहाँ पे चेक करवाया, फटा फट फोन किया, उतरते ही, और बुक करवाया, उसका टेस्ट करवाया, संगर जी, मैं मैं मैंग्डॉनल्स चाहूँ, संगर जी भाई गुरूजी ग्रेस, गुरूजी ने बाद में मुझे होमियोपाथिक डॉक्टर सरच करवाया, उसको सरच किया, उसने दवाई दी, दवाईयां दिया, उसके बाद धीरे धीरे बेटा बोलने लगा, गुरूजी की Blessings से, गुरूजी मेरे हजबन को सपने में आए, गुरूजी मेरे देवर को सपने में आए, बहुत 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 Blessing की गुरूजी ने, आज की डेट है कि मेरा बेटा सब कुछ बोलता है, In between that time, मैं इंडिया गई, इंडिया में मैंने डॉक्टर चेंज किया, गुरूजी ने वो भी मेरे को रश्ता दिखाया, बहुत बहुत शुक्राना मेरे मालिक, आपने बहुत बहुत Bless किया, मेरे बेटे को बहुत Bless किया, आज by Guruji Grace, only and only by Guruji Grace, वो बच्चा सब कुछ बोलता है, स्कूल जाता है, बिलकुल ठीक है, बिलकुल ठीक है, माइ लाइफ इस सो सो बियूटिफल विद माइ Guruji, अब तो दिन है, रात है, जो भी है, बस Guruji है, बहुत बहुत शुक्राना Guruji का, पल पल शुक्राना, जितना प्यार करें हम हमारे प्यारे Guruji को, उतना ही कम है, अभी मेरा बेटा आठ साल का हुए है, और इस बार इसका बर्दे था, फॉस्ट ओफ जुलाई को, हमने Guruji का घर पे, सुक्मनी साब का पार्ट रखवाया, गुरुजी का शुक्राना किया, सुक्मनी साब के पार्ट पे, मेरे देवर ने मुझे बताया, कि उसने हमारे घर पे साक्षाथ, गुरुजी के दर्शन की है, साक्षाथ, उसने Guruji को देखा है, और उसने मुझे बोला, कि भावी हैं, मैंने आपके Guruji को देखा, सबसंग पे, मुझे पूरा यकीन हो गया, कि Guruji, शुक्राना, बहुत बहुत शुक्राना, आज आप आए हो, तो मुझे पता है, अपने बेटे को ब्लेस करने आए हो, बहुत शुक्राना Guruji, मुझे अब कोई लाइफ की, कोई टेंचन नहीं है Guruji, मुझे पता है, आप हमारे साथ हो, Thank you Guruji, I love you so much Guruji, Guruji के शुक्राने के लिए, मैंने एक शब्द गाया है, Sangeji, if you like, please, please listen to it, मैंने इंडिया गई थी, तो मैंने Guruji को वोला, मैंने का Guruji, मैंने आपको, मैंने आपका शुक्राना करना है Guruji, आपने मेरे बच्चे के उपर, बहुत, बहुत blessing के Guruji, मैं बहुत खुश हूँ Guruji, बहुत खुश हूँ कि आप घर पे विराजमान हो, मुझे किसी भी प्रकार की कोई चिंता नहीं है Guruji, I'm very blessed that you are with me, you are my father, you are my guru papa, I love you Guruji, Thank you so much Guruji, Guruji का एक शब्द, Sangeji मैंने गाया है, आप प्लीज हो सके तो सुनेगा, Guruji शब्द बै स्वाती मदान, Thank you Guruji, Shikrana Guruji, Love you Guruji.